Hello friends, welcome to our channel complete study. Class one में हम 49 तक क्वेश्चन कर चुके थे और उसी में हमने कुछ आइडेंटिटी सीखी थी। तो अगर आपने क्लास वन को नहीं देखा तो पहले उसको देख लीजिए, क्योंकि जो उसमें हमने आइडेंटिटी सीखी थी उन पे बेस्ड क्वेश्चन अब हम इस वीडियो में करेंगे। अगर वो आइडेंटिटी आपको आती होंगी तो क्वेश्चन ईजिली समझ आ जाएंगे। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी पर। Find the value of the following, यानी कि हमें इनको सोल्व करना है। यहाँ से एक Concept आपको पता होना चाहिए कि अगर हमें सर्ड्स को जोड़ना हो या फिर घटाना हो तो इसकी दो कंडीशन होती हैं। पहली कंडीशन क्या हो जाएगी कि जो हमारी करनी होती है, जो सर्ड्स का ऑर्डर होता है वो बराबर होना चाहिए यहाँ पर। सेकंड कंडीशन हो जाएगी जो संख्या है यानी कि रूट के अंदर जो वैल्यू होगी इसको हम क्या बोलते हैं, रेडिकेंट। ये सब पिछले वीडियो में सिखाया था। तो यहाँ पर जो वैल्यू होगी रूट के अंदर वो भी बराबर होनी चाहिए। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं तो हम सर्ड्स को जोड़ सकते हैं और घटा सकते हैं। यही हम समझते हैं कि सर्ड्स को अगर हमें मल्टीप्लाई करना हो या फिर डिवाइड करना हो तो इसकी सिर्फ एक ही कंडीशन है कि जो करनी होती है वो करनी बराबर होनी चाहिए सभी टर्म में। सेकंड कंडीशन की इसमें ज़रूरत नहीं रहती। अगर यहाँ पर रेडिकेंट बराबर हो या फिर ना हो तो उसमें भी हम मल्टीप्लाई और डिवाइड कर सकते हैं। तो अब चलते हैं क्वेश्चन पर। हमें क्या करना है, यहाँ पर जोड़ना है फिर इसको घटाना है। तो कंडीशन क्या होनी चाहिए, करनी बराबर होनी चाहिए। तो करनी तो यहाँ पर बराबर है, यहाँ पर भी तीन करनी है, यहाँ पर भी तीन और यहाँ पर भी तीन। तो पहली कंडीशन तो सेटिस्फाई हो चुकी है। सेकंड कंडीशन क्या थी, जो रेडिकेंट है वो बराबर होना चाहिए, यानी कि जो रूट के अंदर वैल्यू है, देखो यहाँ पर चालीस है, यहाँ पर छः सौ पच्चीस है और यहाँ पर तीन सौ बीस है, तो बराबर नहीं है, इसको बराबर करना पड़ेगा। इसको बराबर कैसे करेंगे, दो रूट चालीस, करनी कितनी है यहाँ पर तीन, प्लस में तीन, छः सौ पच्चीस करनी है यहाँ पर तीन, माइनस में फोर, तीन सौ बीस करनी है यहाँ पर तीन। तो अब इन वैल्यू को हमें बराबर करना पड़ेगा। चालीस को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं आठ गुना में पाँच। बिल्कुल बेसिक से तो क्लास वन में सीख लिया था, अब थोड़ा एडवांस चलना पड़ेगा। जो चालीस है उसको दो टुकड़े करने पड़ेंगे, आठ गुना में पाँच। ऐसा टुकड़ा करना है जो किसी का क्यूब रूट होता हो। यहाँ पर करनी तीन है ना, इसका मतलब क्यूब रूट होता हो, यानी कि आठ हो जाएगा। ऐसे समझ नहीं आए तो चालीस के फिर आपको फैक्टर करने पड़ेंगे। चालीस के फैक्टर करोगे ऐसे, बीस, फिर दो से दस, फिर दो से पाँच, तो दो गुणा दो गुणा पाँच, फिर तीन तीन के जोड़े बनाने होते हैं हमें। तो चालीस को हम ये लिख सकते हैं। अब आठ बाहर आएगा, यानी कि आठ का क्यूब रूट क्या होता है, दो। दो ऑलरेडी बाहर है, एक यहाँ से बाहर आएगा, अंदर कितना बच जाएगा पाँच, करनी थी तीन, प्लस में तीन। अब छः सौ पच्चीस को हम क्या लिखेंगे, एक सौ पच्चीस गुणा में पाँच। एक सौ पच्चीस का क्यूब रूट कितना होता है, घनमूल कितना होता है इसका पाँच, तो बाहर कितना आएगा पाँच, तो तीन गुणा में पाँच।
तीन तो बाहर था ही, 125 का क्यूब रूट पाँच हो जाएगा, अंदर कितना बचेगा पाँच, करनी कितनी है तीन, माइनस में यहाँ से आपको एक आइडिया भी मिल जाएगा कि अंदर देखो पाँच है, यहाँ भी पाँच है, तो यहाँ भी पाँच ही बनना चाहिए, यानी कि कोई पाँच का मल्टीपल होना चाहिए। तो पाँच से डिवाइड करके देख लो, पाँच छः के तीस, दो बचेगा पाँच के बीस, चौंसठ। अब चौंसठ का क्यूब रूट क्या होता है चार, तो बाहर कितना आएगा चार, चार ऑलरेडी बाहर है, एक चार और आएगा अंदर से, फिर अंदर कितना बच जाएगा पाँच, करनी कितनी है तीन। अब देखो करनी भी बराबर है सभी में और जो रेडिकेंट है वो भी बराबर है, तो अब आसानी से हम क्या कर सकते हैं, इनको जोड़ घटा कर सकते हैं। अब यहाँ पर करनी कितनी है तीन और इसके अंदर क्या है रूट फाइव, तो रूट फाइव करनी तीन, इसको अगर हम कॉमन ले लें तो यहाँ पर कितना बचेगा दो गुणा दो चार, यहाँ पर कितना बचेगा तीन गुणा पाँच पंद्रह, माइनस में यहाँ पर बचेगा सोलह। इसको सोल्व कर लेंगे, पंद्रह और चार उन्नीस, उन्नीस में से सोलह माइनस करेंगे तीन बचेगा, तो ये हो जाएगा थ्री मल्टीप्लाई में रूट फाइव और यहाँ पर ये थ्री है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। चेक कर लो किस ऑप्शन में है, ऑप्शन ए में है। तो इसको बिल्कुल बेसिक से समझा दिया है। अब चलते हैं फिफ्टी वन पर। इसको हमें क्या करना है, प्लस माइनस करना है। तो कंडीशन क्या थी कि करनी बराबर होनी चाहिए। यहाँ पर करनी कितनी है, देखो करनी कुछ भी नहीं है, इसका मतलब यहाँ पर ये दो है, यहाँ पर भी दो है और यहाँ पर भी दो है, तो करनी तो बराबर है। सेकंड कंडीशन क्या थी कि जो रूट के अंदर वैल्यू है वो भी बराबर होनी चाहिए। तो यहाँ पर तो एक बटा तीन है, ठीक है, यहाँ भी एक बटा तीन है, लेकिन यहाँ पर एक बटा तीन नहीं है, तो इसको भी बराबर करना पड़ेगा, मतलब एक बटा तीन बनाना पड़ेगा यहाँ पर। तो कैसे बना सकते हैं, थ्री रूट एक सौ सैंतालीस, नीचे तीन बनाना है तो डिवाइड कर देते हैं तीन से, तीन से डिवाइड किया तो तीन से मल्टीप्लाई भी करनी पड़ेगी, क्योंकि अपनी मर्जी से हम मैथ में कुछ भी नहीं कर सकते हैं। माइनस सात बटा तीन, रूट में एक बटा तीन प्लस में सात रूट वन बाई थ्री। अब इसकी मल्टीप्लाई करें तो तीन सात इक्कीस, ऊपर मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तीन सौ के बारह और दो चौदह, हासिल लगेगी एक, तीन एक कम तीन और एक चार, चार सौ इकतालीस बटा तीन रूट बार कितना था तीन, ये करनी नहीं है, ये वैल्यू है बार, माइनस में सात बटा तीन root one by three plus में seven root one by three. अब चार सौ इकतालीस को हमें बाहर लेके जाना पड़ेगा क्योंकि अंदर में बनाना है एक बटा तीन। तो चार सौ इकतालीस का रूट कितना होता है, स्क्वायर रूट होता है इसका इक्कीस, तो बाहर लेके आएंगे तो इसको इक्कीस लिखेंगे, इक्कीस मल्टीप्लाई में तीन बार था ही, अंदर कितना बचेगा एक बटा तीन माइनस में सात बटा तीन रूट एक बटा तीन प्लस में सात रूट एक बटा तीन। तो ये कितना हो जाएगा, सभी में देखो रूट एक बटा तीन है तो इसको हम कॉमन ले लेते हैं, रूट एक बटा तीन को कॉमन ले लिया, अंदर कितना बचेगा, यहाँ पर बचेगा तीन एक कम तीन, तीन दूनी छः, तिरसठ, माइनस में सात बटा तीन प्लस में सात, इनको सोल्व कर लेते हैं।
तो तिरसठ और सात कितना हो जाएगा? सत्तर। सत्तर माइनस सात बटा तीन, ये कितना हो जाएगा? एलसीएम लेंगे तीन, तीन सात इक्कीस, यानी कि दो सौ दस। दो सौ दस में से सात माइनस करेंगे दो सौ तीन, डिवाइड में तीन, और कॉमन लिया था रूट एक बटा तीन, तो वो इसके मल्टीप्लाई में है, तो ये इसका आंसर होगा। किस ऑप्शन में है? ऐसा ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा, इसका मतलब इसको इसने रैशनलाइजेशन और किया होगा। दो बटा दो सौ तीन डिवाइड में तीन और रूट एक बटा तीन है, तो रूट को हम दोनों के साथ लिख सकते हैं, एक के साथ लिखेंगे तो रूट एक एक ही रहेगा और नीचे रूट तीन। अब क्या है, हर में अपरिमेय संख्या है तो इसका परिमेयकरण करना पड़ेगा, तो रूट तीन के मल्टीप्लाई ऊपर नीचे कितना हो जाएगा ये 203 मल्टीप्लाई में रूट तीन। अब नीचे रूट तीन और रूट तीन की मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन बनेगा और तीन यहाँ पर है तो तीन गुणा तीन कितना होगा नौ। तो ये इसका आंसर होगा। किस ऑप्शन में दे रखा है? ऑप्शन बी। अब चलते हैं फिफ्टी टू पर। अब यहाँ पर देखो करनी सभी में तीन है, यानी कि करनी तो बराबर है। अब यहाँ पर वैल्यू हमें बराबर करनी पड़ेगी, तभी हम इनको जोड़ सकते हैं। बाहर करनी तीन है तो सोलह के ऐसे टुकड़े बनाने पड़ेंगे जो किसी का क्यूब भी रहे। तो ये हो जाएगा आठ गुना दो, क्योंकि आठ किसका क्यूब होता है? दो का। तो इसको हम लिख सकते हैं सोलह को आठ गुना में दो, यहाँ पर तीन है, प्लस में दो सौ पचास को क्या लिखें, एक सौ पच्चीस गुणा में दो, एक सौ पच्चीस गुणा दो, यहाँ पर तीन हो जाएगा। यहाँ से एक आइडिया लग जाएगा कि आठ तो बाहर चला जाएगा, अंदर कितना बचेगा दो, ऐसे एक सौ पच्चीस बाहर चला जाएगा, यहाँ पर अंदर बचेगा दो। तो यहाँ पर भी दो का कोई मल्टीपल बनेगा, तो दो से इसको डिवाइड करके देख लेना, दो दूनी चार, दो एक कम दो, दो छिक्के बारह, प्लस में चार सौ बत्तीस को क्या लिखेंगे, दो सौ सोलह गुना में दो। अब आठ को बाहर लेके जाएंगे तो दो होगा और अंदर बचेगा दो, प्लस में एक सौ पच्चीस को बाहर लेके आएंगे तो पाँच, अंदर बचेगा दो। ऐसे दो सौ सोलह को बाहर लेके आएंगे तो छः, छः का क्यूब होता है दो सौ सोलह, अंदर बचेगा दो। अब यहाँ पर हम रूट दो करनी थी तीन, इसको कॉमन ले लेते हैं, अंदर कितना बचेगा दो प्लस में पाँच प्लस में छः। जब अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी तो कॉमन लेने की जरूरत भी नहीं है, डायरेक्ट इसको जोड़ सकते हो। तो ये हो जाएगा दो और पाँच सात, सात और छः तेरह, तो तेरह रूट दो करनी है यहाँ पर तीन, ये इसका आंसर होगा। किस ऑप्शन में है चेक करेंगे तो ऑप्शन डी है, ये रहा। अब चलते हैं फिफ्टी थ्री पर। यहाँ पर देखो इसको डिवाइड करना है, बारह करनी है छः, डिवाइड में रूट तीन रूट दो और यहाँ पर करनी तीन है। तो मैंने क्या बताया था, डिवाइड हो या फिर मल्टीप्लाई हो, उसमें सिर्फ एक ही कंडीशन थी कि करनी बराबर होनी चाहिए। यहाँ पर करनी छः है, यहाँ पर करनी कितनी है, ये दो है, कुछ भी नहीं, इसका मतलब दो है, और यहाँ पर तीन है, तो बराबर करना पड़ेगा सबसे पहले, तभी हम इसको सोल्व कर सकते हैं। तो इनका एलसीएम कितना हो जाएगा, छः दो तीन, ये सब बराबर करना हमने पिछली वीडियो में भी देखा था। छः दो और तीन का एलसीएम छः होगा, तो ऊपर तो छः है ही, इसको तो हमें छेड़खानी करना नहीं है इसके साथ। नीचे हो जाएगा रूट तीन, यहाँ पर दो है, छः बनाना है तो तीन से मल्टीप्लाई करेंगे। अब तीन से मल्टीप्लाई किया तो इसकी पावर भी तीन हो जाएगी, क्योंकि तीन करनी हो जाएगी, तीन घात हो जाएगी, घात से करनी कैंसिल हो जाती है। ऐसे ही यहाँ पर रूट दो है, बाहर करनी थी तीन, छः बनाना तो दो से मल्टीप्लाई, यहाँ पर पावर फिर दो हो जाएगी। अब सभी में करनी छः है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, करनी छः, पूरे की प-, इसकी करनी हमने छः लिख दी है। अंदर कितना है बारह, नीचे कितना है ये तीन की पावर तीन, इसका मतलब तीन की मल्टीप्लाई हो रखी है तीन बार। यहाँ पर दो की पावर दो, इसका मतलब दो की मल्टीप्लाई दो बार, तो ये हो जाएगा दो गुणा दो, चार से कैंसिल करोगे तीन से कटेगा तीन पर, और तीन से फिर तीन कैंसिल, तो ये कितना हो जाएगा रूट करनी है यहाँ पर छः और नीचे है एक बटा नौ। तो ये इसका आंसर होगा। ऑप्शन में नहीं दे रखा तो और सोल्व करना पड़ेगा इसको। एक बटा नौ है, करनी को हम क्या लिख सकते हैं, पावर बनाएंगे जब एक बटा छः। अब नौ क्या होता है, ये होता है तीन का स्क्वायर, तो इस पूरे का स्क्वायर कर देते हैं, और पूरे की पावर एक बटा छः है तो यहाँ पर एक ब्रैकेट और लगाएंगे और इस पूरे की पावर एक बटा छः, जब ब्रैकेट में हो तो ये मल्टीप्लाई में होते हैं, यानी कि दो मल्टीप्लाई में एक बटा छः। देखो इसको ऐसे लिखेंगे, एक बटा तीन पावर में दो गुणा में एक बटा छः हो जाएगा, दो से कैंसिल करेंगे तीन, तो ये हो जाएगा एक बटा तीन की पावर एक बटा तीन। इसको हम क्या लिख सकते हैं, एक बटा तीन का क्यूब रूट, ये इसका आंसर हो जाएगा जो कि है ऑप्शन ए में। अब चलते हैं फिफ्टी फोर पर। पंद्रह करनी है यहाँ पर तीन डिवाइड में रूट तीन रूट पाँच करनी यहाँ पर तीन, यहाँ पर कितनी हो जाएगी दो, ये मल्टीप्लाई में है। तो डिवाइड में हमें क्या करना होता है, एक ही कंडीशन है कि करनी को बराबर करो, तो यहाँ पर तीन है, ये दो है, ये तीन है, एलसीएम कितना होगा छः, तो करनी को छः बनाना पड़ेगा ऊपर नीचे, तो यहाँ पर पंद्रह करनी थी तीन, छः बनाने के लिए दो से मल्टीप्लाई तो दो पावर भी करनी पड़ेगी। डिवाइड में रूट तीन करनी है यहाँ पर दो, छः बनाने के लिए तीन से मल्टीप्लाई तो पावर भी तीन हो जाएगी। मल्टीप्लाई में रूट पाँच करनी है यहाँ पर तीन, छः बनाने के लिए दो से मल्टीप्लाई तो पावर भी दो हो जाएगी। अब सभी में करनी छः हो गई है तो इसको कॉमन कर देते हैं।
करनी छः। ऊपर कितना है ये? पंद्रह का स्क्वायर, इसका मतलब पंद्रह की मल्टीप्लाई दो बार हो रखी है। डिवाइड में तीन का क्यूब, इसका मतलब तीन की मल्टीप्लाई तीन बार। यहाँ पर पाँच की पावर दो, तो पाँच की मल्टीप्लाई दो बार। इसको कैंसिल कर लेते हैं, पाँच थी पंद्रह से पंद्रह कैंसिल, पाँच थी पंद्रह से पंद्रह कैंसिल, तो कितना बचेगा यहाँ पर? एक बटा तीन। इसकी करनी कितनी है? छः। तो ये इसका आंसर होगा। ऑप्शन में दे नहीं रखा तो ऑप्शन में ये गलती हो रखी है। इसका आंसर कितना होगा? रूट एक बटा तीन और इसकी करनी छः है। अब बता दिया है कि ऑप्शन में ये गलत है, उसके बाद भी बच्चे कमेंट करेंगे कि आपने इसको गलत करा है, तो ऑप्शन में है ही नहीं कुछ ये वाला आंसर, तो कैसे टिक करें भाई? तो इसको ठीक कर लेना। इसका आंसर कितना होगा? एक बटा तीन और उसकी करनी छः। अब चलते हैं फिफ्टी फाइव पर। रूट एटीन और इसकी करनी है छः, डिवाइड में फोर, इसकी करनी है फोर, मल्टीप्लाई में थ्री, इसकी करनी है थ्री, तो करनी को बराबर करना पड़ेगा। यहाँ पर है छः, ये चार, ये तीन, तो एलसीएम कितना होगा? बारह। सबको बारह बनाना पड़ेगा, तो रूट एटीन यहाँ पर छः है, बारह बनाने के लिए दो से मल्टीप्लाई, तो पावर भी दो हो जाएगी। डिवाइड में रूट चार, करनी है यहाँ पर चार, तो बारह बनाने के लिए तीन से मल्टीप्लाई, तो पावर भी तीन, मल्टीप्लाई में रूट तीन, इसकी पावर है तीन, बारह बनाने के लिए चार से मल्टीप्लाई, तो पावर भी चार करनी पड़ेगी। सभी की करनी बारह हो गई है, तो कॉमन कर देते हैं इसको बारह, और ये हो जाएगा अठारह का स्क्वायर, इसका मतलब अठारह की मल्टीप्लाई दो बार, डिवाइड में चार की पावर तीन, तो चार की मल्टीप्लाई तीन बार, मल्टीप्लाई में तीन की पावर चार, तीन की मल्टीप्लाई चार बार। इसको कैंसिल कर लेते हैं, तीन तिया नौ, नौ से कैंसिल करेंगे, नौ दूनी अठारह, तीन तिया नौ, नौ दूनी अठारह। अब दो गुणा दो चार, चार से चार कैंसिल, बराबर ये हो जाएगा चार चौके सोलह, यानी कि एक बटा सोलह और करनी कितनी है बारह, तो ये इसका आंसर होगा। किस ऑप्शन में दे रखा है? ऑप्शन बी। अब चलते हैं फिफ्टी सिक्स पर। सिंप्लीफाई, इसको सरल करना है। क्या है देखो, ये बुक में गलत दे रखा है, ये हो जाएगा सोलह की पावर माइनस तीन बटा चार होगा। ये बुक में इसको प्लस दे रखा है तो इसको ठीक कर लेना। अब ये क्या हो जाएगा, हमें क्या करना है, सोलह क्या होता है दो की पावर चार और पूरे की पावर माइनस तीन बटा चार, तो ये दोनों क्या होते हैं मल्टीप्लाई में, मल्टीप्लाई में तो चार से चार कैंसिल हो जाएगा, कितना बचेगा दो की पावर माइनस तीन। हमें पावर को क्या करना है प्लस बनाना है, तो इसको एक के नीचे लिखना पड़ेगा, यानी कि इसका व्युत्क्रम करना पड़ेगा, इसका रेसिप्रोकल करना पड़ेगा। एक बटा दो की पावर तीन, दो की पावर तीन कितना होता है आठ, तो एक बटा आठ इसका आंसर होगा ऑप्शन बी।
ये सब आइडेंटिटी पिछली वीडियो में सिखाई थी। जैसे कि ए की पावर एम है, पूरे की पावर एन है, तो ये क्या होता है, ए की पावर एम मल्टीप्लाई में एन, तो ये दोनों मल्टीप्लाई में हो जाते हैं। ऐसे ही सीखा था, अगर ए की पावर माइनस एम है तो इस पावर को हमें प्लस में करना हो तो इसको वन के डिवाइड में लिखते हैं, यानी कि वन डिवाइड में ए की पावर एम। अब चलते हैं फिफ्टी सेवन पर। सौ की पावर माइनस तीन बटा दो है, इसको भी ठीक कर लेना, बुक में ये प्लस दे रखा है। तो ये क्या हो जाएगा, सौ को हम क्या लिख सकते हैं, दस का स्क्वायर, देखो नीचे दो है ना, तो इसको भी दो के फॉर्म में लिखूं, यानी कि पावर दो हो जाए, तो दस का स्क्वायर होता है ये, और पूरे की पावर माइनस तीन बटा दो। अब ये ब्रैकेट में है दोनों, एक अंदर पावर है एक बाहर पावर है, तो दोनों ये मल्टीप्लाई में होते हैं। दो से दो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा कितना, दस की पावर माइनस तीन। पावर को प्लस में करना है तो इसको एक के नीचे लिखना पड़ेगा, एक डिवाइड में दस की पावर तीन। दस की पावर तीन कितना होता है, एक हज़ार, तो एक बटा एक हज़ार, जो कि है ऑप्शन डी। अब चलते हैं फिफ्टी एट पर। एक बटा नौ, इसकी पावर है माइनस एक बटा दो, इसको कैसे सोल्व करेंगे, पावर है माइनस एक बटा दो, तो इसको हम प्लस में लिखेंगे पावर को, तो इसको एक के नीचे लिखना पड़ेगा, यानी कि एक बटा एक बटा नौ, इसकी पावर अब हो जाएगी एक बटा दो। तो अब नौ ऊपर चला जाएगा, ये एक के नीचे है, तो ये क्या हो जाएगा, नौ की पावर एक बटा दो। अब नौ क्या होता है, ये होता है तीन की पावर दो और पूरे की पावर एक बटा दो, ये मल्टीप्लाई में होते हैं तो दो से दो कैंसिल, इतना हो जाएगा तीन, ऑप्शन सी। अब चलते हैं फिफ्टी नाइन पर। बारह सौ छियानवे की पावर सात बटा चार। अब बारह सौ छियानवे क्या होता है, ये होता है छः की पावर चार। ये कुछ कॉमन वैल्यू होती हैं, इनको याद रखा करो। सात की पावर, सॉरी छः की पावर चार और पूरे की पावर सात बटा चार, तो मल्टीप्लाई में है तो चार से चार कैंसिल, छः की पावर सात, ऑप्शन ए। अब चलते हैं सिक्सटी पर। बत्तीस की पावर चार बटा पाँच, तो बत्तीस कितना होता है, दो की पावर पाँच और पूरे की पावर चार बटा पाँच, तो मल्टीप्लाई में है ये, पाँच से पाँच कैंसिल, तो दो की पावर चार, ऑप्शन ए। सिक्सटी वन, इक्यासी की पावर पाँच बटा चार, तो इक्यासी क्या होता है, तीन की पावर चार और पूरे की पावर पाँच बटा चार, दोनों पावर मल्टीप्लाई में है तो चार से चार कैंसिल, तीन की पावर पाँच, ये हो जाएगा ऑप्शन सी। सिक्सटी टू, दो सौ तैंतालीस, दो सौ तैंतालीस होता है तीन की पावर पाँच, पूरे की पावर माइनस चार बटा पाँच, इसको ठीक कर लेना, ये पावर माइनस में है और बुक में दे रखा प्लस में, तो पाँच से पाँच कैंसिल हो जाएगा, तीन की पावर माइनस चार हो जाएगी। पावर को हमें प्लस में लिखना है तो एक के नीचे लिखना पड़ेगा, एक बटा तीन की पावर चार, तीन की पावर चार क्या होता है, एट्टी वन, जो कि ऑप्शन बी। अब चलते हैं सिक्सटी थ्री पर। तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ तैंतालीस क्या होता है, सात की पावर तीन, पूरे की पावर चार बटा तीन, मल्टीप्लाई में है दोनों पावर, तीन से तीन कैंसिल, तो सात की पावर चार इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। सिक्सटी फोर, चार हजार छियानवे, एक याद रखा करो, दो की पावर दस, ये होता है एक हज़ार चौबीस, ये आपको कंप्यूटर में भी काम आएगा, तो इसको हमेशा याद रखा करो। अब क्या है, ये एक हज़ार चौबीस का चार गुणा है, यानी कि दो की पावर दो और ऐड कर दो, तो ये क्या है, दो की पावर बारह। अब दो की पावर बारह है, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, चार की पावर छः, और पूरे की पावर क्या है, माइनस पाँच बटा छः, इसको भी ठीक कर लेना, बुक में ये प्लस दे रखा है, तो छः से छः कैंसिल, क्या हो जाएगा, चार की पावर माइनस पाँच, पावर को प्लस में लिखना है तो इसका रेसिप्रोकल करना पड़ेगा, एक बटा चार की पावर पाँच, चार की पावर पाँच, ये कितना होता है, दो की पावर दस हो जाएगा, इसका मतलब एक हज़ार चौबीस, तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए। अब चलते हैं सिक्सटी फाइव पर, एक हज़ार चौबीस, ये क्या होता है, दो की पावर दस, इसका मतलब चार की पावर पाँच, तो चार की पावर पाँच पूरे की पावर तीन बटा पाँच, पाँच से पाँच कैंसिल, तो चार की पावर तीन, ये इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। सिक्सटी सिक्स, सत्ताईस की पावर एक्स बराबर में नौ बटा तीन की पावर एक्स, तो एक्स की वैल्यू हमें निकालनी है। अब सत्ताईस क्या होता है, ये होता है तीन का क्यूब, तीन का क्यूब, और पूरे की पावर कितनी थी, एक्स, बराबर में नौ बटा तीन एक्स, ये कितना हो जाएगा, तीन की पावर तीन एक्स, क्योंकि दोनों पावर मल्टीप्लाई में होती है, मल्टीप्लाई कर दी। नौ क्या होता है, तीन की पावर दो, अब नीचे है ये तीन की पावर एक्स, अगर इसको ऊपर लेके जाएंगे तो पावर क्या हो जाएगी, माइनस में, तीन की पावर माइनस एक्स, या फिर चाहो तो तीन की पावर एक्स यहाँ पर डिवाइड में है, इसको लेफ्ट साइड लेके जाओगे तो मल्टीप्लाई में हो जाएगी, तो ये हो जाएगा तीन की पावर तीन एक्स बराबर में बेस सेम है, मल्टीप्लाई में पावर ऐड हो जाती है, तो तीन की पावर दो और माइनस में एक्स, इनको जोड़ेंगे तो दो माइनस एक्स हो जाएगा। अब बेस बराबर है और ये दोनों वैल्यू बराबर में है, तो इनकी जो पावर होगी वो भी हमेशा बराबर में होगी। देखो ये दोनों वैल्यू बराबर हैं, बराबर का साइन दे रखा है, तो ये बराबर कब होंगी, बेस तो बराबर है ही, अगर पावर बराबर होगी तब ये दोनों वैल्यू बराबर हो सकती हैं, तो पावर भी हमेशा इनकी बराबर होगी, तीन एक्स बराबर में दो माइनस एक्स। अब एक्स को इस साइड लेके आएंगे तो ये हो जाएगा चार एक्स बराबर में दो, एक्स कितना हो जाएगा दो बटा में चार, यानी कि एक बटा दो, यही हमने इसको बताना है ऑप्शन डी। अब चलते हैं सिक्सटी सेवन, आठ की पावर पाँच बटा तीन मल्टीप्लाई में चार की पावर माइनस एक बटा पाँच बराबर दो की पावर एक्स। यहाँ पर बेस दो है तो यहाँ भी बेस दो बना लो। आठ क्या होता है, दो की पावर तीन और पूरे की पावर है पाँच बटा तीन, मल्टीप्लाई में चार होता है दो की पावर दो, पूरे की पावर माइनस एक बटा पाँच बराबर दो की पावर एक्स। तीन से तीन कैंसिल, ये होगा दो की पावर पाँच मल्टीप्लाई में दो की पावर माइनस दो बटा पाँच बराबर में दो की पावर एक्स। अब यहाँ पर बेस सेम है, मल्टीप्लाई में है तो पावर ऐड हो जाएंगी, यानी ये हो जाएगा दो की पावर पाँच, ये माइनस का दो बटा पाँच है तो जोड़ोगे तो माइनस ही रहेगा, माइनस दो बटा पाँच बराबर में दो की पावर एक्स।
तो इनको जोड़ेंगे पावर्स को तो ये हो जाएगा एलसीएम लेंगे नीचे पाँच आएगा, पच्चीस पच्चीस में से दो माइनस करेंगे तेईस, यानी कि दो की पावर तेईस बटा पाँच बराबर में दो की पावर एक्स। अब बेस बराबर है और ये दोनों वैल्यू बराबर में है तो पावर भी बराबर में होगी, यानी कि पच्चीस सॉरी तेईस बटा पाँच बराबर में एक्स। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? तेईस बटा पाँच, जो कि है ऑप्शन बी। अब चलते हैं सिक्सटी एट पर। दो की पावर एक्स डिवाइड में आठ की पावर दो बटा पाँच, तो आठ क्या होता है? आठ होता है दो की पावर तीन और पूरे की पावर थी दो बटा पाँच, बराबर में दो की पावर एक बटा पाँच। एक्स की वैल्यू हमें यहाँ से निकालनी है। कैसे निकालेंगे? पहले इसको मल्टीप्लाई करो तो ये हो जाएगा दो तिया छः बटा पाँच, दो की पावर एक्स डिवाइड में दो की पावर छः बटा पाँच बराबर में दो की पावर एक बटा पाँच। अब यहाँ पर ये टर्म डिवाइड में है, अगर इसको हम राइट साइड लेके जाएं तो मल्टीप्लाई में हो जाएगी, या फिर चाहो तो इसको ऊपर लेके जा सकते हो तो दो की पावर माइनस में हो जाएगी, यानी माइनस छः बटा पाँच। तो दो की पावर एक्स हम इसको राइट साइड लेके जाएंगे, दो की पावर एक बटा पाँच मल्टीप्लाई में दो की पावर छः बटा पाँच, तो ये हो जाएगा दो की पावर एक्स बराबर में बेस सेम है मल्टीप्लाई में तो पावर ऐड हो जाएगी, तो ये हो जाएगा छः और एक सात बटा पाँच। अब दोनों वैल्यू बराबर हैं और बेस भी बराबर है तो पावर भी बराबर हो जाएगी, x बराबर सात बटा पाँच। किस ऑप्शन में है? ऑप्शन ए। अब चलते हैं सिक्सटी नाइन पर। पाँच रूट पाँच मल्टीप्लाई में पाँच की पावर तीन डिवाइड में पाँच की पावर माइनस तीन बटा दो बराबर में पाँच की पावर ए प्लस में टू, तो ए की वैल्यू हमें यहाँ से निकालनी है। पाँच रूट पाँच को क्या लिख सकते हैं? ये देखो मल्टीप्लाई में है तो इसको हम लिखते हैं पाँच की पावर एक बटा दो मल्टीप्लाई में पाँच की पावर तीन है, यहाँ पर इसकी पावर कितनी है? एक, और डिवाइड में है पाँच की पावर माइनस तीन बटा दो बराबर में पाँच की पावर ए प्लस में दो। अब यहाँ पर पावर माइनस में है तो इसको ऊपर लेके जाएंगे तो पावर प्लस में हो जाएगी, तो ये हो जाएगा पाँच की पावर एक मल्टीप्लाई में पाँच की पावर एक बटा दो मल्टीप्लाई में पाँच की पावर तीन। अब इसको पाँच को हम ऊपर लेके जाएंगे तो पाँच की पावर तीन बटा दो प्लस में हो जाएगी पावर, बराबर में पाँच की पावर ए प्लस में दो। अब देखो यहाँ पर बेस बराबर है और मल्टीप्लाई में तो पावर ऐड हो जाएगी, तो पाँच की पावर कितनी हो जाएगी? एक और तीन चार, चार तो यहाँ से हो जाएगी, और तीन बटा दो और एक बटा दो को जोड़ेंगे तो तीन और एक चार बटा दो, यानी कि कैंसिल करेंगे तो दो आएगा, तो ये हो जाएगा चार जमा में दो बराबर में पाँच की पावर ए प्लस में दो।
तो चार और दो छः, पाँच की पावर छः बराबर में पाँच की पावर ए प्लस में टू, दोनों वैल्यू बराबर हैं, बेस भी बराबर है तो पावर भी बराबर हो जाएगी ए प्लस में टू, तो ए कितना हो जाएगा छः माइनस में दो यानी कि चार, जो कि है ऑप्शन ए। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी पर। दो की दो बटा तीन की पावर एक्स, तीन बटा दो की पावर दो बटा एक्स, सत्ताईस बटा आठ, तो इसमें हमें एक्स की वैल्यू निकालनी है। दो बटा तीन की पावर है एक्स, तीन बटा दो इसकी पावर है दो एक्स बराबर में सत्ताईस बटा आठ। सत्ताईस को हम क्या लिख सकते हैं, तीन की पावर तीन डिवाइड में आठ को क्या लिख सकते हैं, दो की पावर तीन। अब यहाँ पर बेस देखो तीन बटा दो है, यहाँ भी तीन बटा दो है, लेकिन यहाँ पर दो बटा तीन है तो इसको भी तीन बटा दो बना लेते हैं। तो इसको एक के नीचे लिखना पड़ेगा, एक के नीचे लिखेंगे तो पावर माइनस में हो जाएगी, एक बटा दो बटा तीन, इसको हमने ऐसे लिख दिया। तो ये पावर क्या हो जाएगी माइनस में, और मल्टीप्लाई में तीन बटा दो, इसकी पावर थी दो एक्स, इसको हम लिख देंगे तीन बटा दो और पूरे की पावर तीन लिख सकते हैं। ये आइडेंटिटी भी हमने पिछली वीडियो में सीख ली थी। बराबर में ये यहाँ से हो जाएगा, अब दो बटा तीन है तो तीन ऊपर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा तीन बटा दो और इसकी पावर माइनस में एक्स मल्टीप्लाई में तीन बटा दो, इसकी पावर है दो एक्स बराबर में तीन बटा दो, इसकी पावर है तीन। बेस सेम है, मल्टीप्लाई में तो पावर ऐड हो जाएगी, तो तीन बटा दो दोनों को ऐड करेंगे पावर को, दो एक्स माइनस एक्स कितना हो जाएगा एक्स बराबर में तीन बटा दो, इसकी पावर तीन। अब दोनों वैल्यू बराबर हैं और बेस भी बराबर है तो पावर भी बराबर, यानी कि एक्स बराबर कितना होगा तीन, ऑप्शन डी। अब चलते हैं सेवेंटी वन पर। यहाँ पर ये मिस प्रिंट है, ये थ्री एक्स नहीं है, ये ये होगा थ्री की पावर एक्स माइनस वन बराबर में एट्टी वन। एक्स की वैल्यू हमें यहाँ से निकालनी है, तो एट्टी वन को हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पर तो है तीन की power x minus one, eighty one होता है तीन की पावर चार। अब दोनों वैल्यू बराबर हैं और बेस भी बराबर है तो पावर भी बराबर, यानी कि एक्स माइनस वन बराबर फोर, तो एक्स बराबर फोर प्लस में वन फाइव, ऑप्शन डी। अब चलते हैं सेवेंटी टू पर। यहाँ भी ये मिस प्रिंट है, ये होगा ए की पावर एक्स डिवाइड में ए की power two is equal to one, तो ए की पावर एक्स डिवाइड में ए की पावर टू बराबर में वन। ये वन कब हो सकता है, यानी कि जो नीचे वैल्यू है वही वैल्यू ऊपर हो, तो दोनों को हम कैंसिल करके वन के बराबर रख सकते हैं। तो ऊपर भी क्या होगा ए की पावर दो, तो एक्स कितना होगा यहाँ से दो।
या फिर दूसरा तरीका क्या हो जाएगा, यहाँ पर है ए की पावर एक्स मल्टीप्लाई में ए की पावर दो को ऊपर लेके जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा माइनस में, तो ए की पावर माइनस दो बराबर वन। वन को मैं क्या लिख सकता हूँ, ए की पावर जीरो। किसी की पावर भी जीरो हो तो वो वन होता है सिवाय जीरो के, यानी कि अगर हम जीरो की पावर जीरो लिखेंगे तो ये वन नहीं होता, ये होता है नोट डिफाइन। और बाकी कुछ भी रखो यहाँ पर ये बेस जीरो के अलावा तो वो वन होता है। अब देखो यहाँ पर बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएंगी, ए की पावर एक्स माइनस में टू बराबर ए की पावर जीरो, दोनों वैल्यू बराबर हैं, बेस भी बराबर है तो पावर भी बराबर, तो x माइनस टू बराबर में जीरो तो x बराबर में दो, ऑप्शन बी। यहाँ से सोल्व कर लेना, यहाँ से आसान रहेगा। जो नीचे टर्म है वही टर्म ऊपर होनी चाहिए, तभी कट करिए एक के बराबर आ सकता है। अब चलते हैं सेवेंटी थ्री पर, यहाँ पर भी ये मिस प्रिंट है, दो मल्टीप्लाई में थ्री एक्स नहीं है, ये है तीन की पावर एक्स माइनस वन बराबर में एक सौ बासठ। अब दो इस साइड मल्टीप्लाई में है, इस साइड जाएगा तो डिवाइड में, तो ये हो जाएगा तीन की पावर एक्स माइनस वन, दो से कैंसिल कर लो इसको, दो आठ सोलह, दो एकम दो, एट्टी वन, एट्टी वन कितना होता है तीन की पावर चार, दोनों वैल्यू बराबर है तो पावर भी बराबर होगी, एक्स माइनस वन बराबर चार, एक्स बराबर कितना हो जाएगा पाँच, ऑप्शन सी। सेवेंटी फोर, यहाँ पर भी ये मिस प्रिंट है, दो सौ छप्पन, ये इसकी पावर होगी zero point one six, multiply में दो सौ छप्पन, इसकी पावर है यहाँ पर जीरो पॉइंट जीरो नौ, इसको सोल्व करना है। बेस बराबर है, मल्टीप्लाई में है तो पावर ऐड हो जाएंगी, तो दो सौ छप्पन की पावर कितनी हो जाएगी, दोनों को ऐड करो तो जीरो पॉइंट टू फाइव। अब ये कितना होता है, पॉइंट हटाएं तो पच्चीस बटा ये सौ होगा, पच्चीस बटा सौ कितना हो जाएगा एक बटा चार, तो दो सौ छप्पन की पावर कितनी हो जाएगी एक बटा चार। अब दो सौ छप्पन क्या होता है, ये होता है सोलह का स्क्वायर, इसका मतलब चार की पावर चार, चार की पावर चार पूरे की पावर एक बटा चार, दोनों मल्टीप्लाई में चार से चार कैंसिल, आंसर कितना होगा चार, ऑप्शन ए। अब चलते हैं सेवेंटी फाइव पर, यहाँ पर बेस बराबर है और मल्टीप्लाई में तो पावर ऐड हो जाएगी, यानी कि सात की पावर एक बटा दो प्लस में तीन बटा दो, तो तीन और एक चार, चार बटा दो दो, सात की पावर दो कितना हो जाएगा forty nine, option C. Seventy six, base बराबर है, मल्टीप्लाई में है, पावर ऐड हो जाएगी, तो चार और दो छः, छः बटा तीन कितना होता है दो, तो ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस, ऑप्शन बी। अब चलते हैं सेवेंटी सेवन पर, यहाँ पर ये देखो इसमें मिस प्रिंट है, यहाँ पर ये दो नहीं होगा, दोनों कैसे देख लेते हैं। अगर क्वेश्चन ऐसा दे रखा हो तो कैसे सोल्व करेंगे। दो की पावर एक है ये, और ये कितना है दो की पावर एक, इसका मतलब दो की पावर दो हो जाएगा। मल्टीप्लाई में यहाँ पर बेस बराबर है तो पावर ऐड हो जाएंगी, नौ की पावर तीन बटा दो, ये पावर माइनस एक बटा दो है तो ऐड करेंगे तो माइनस एक बटा दो, तीन में से एक माइनस करेंगे दो, दो बटा दो कितना हो जाएगा एक, तो दो की पावर दो चार, मल्टीप्लाई में नौ की पावर एक नौ, तो चार नहीं में छत्तीस, तो इसका आंसर होगा थर्टी सिक्स। अगर क्वेश्चन ऐसा होता, लेकिन इसमें थोड़ी सी मिस्टेक है, यहाँ पर ये जो एक दो है ना ये एक्स्ट्रा दे रखा है, यह क्वेश्चन कुछ ऐसा होगा, दो मल्टीप्लाई में बेस बराबर है, मल्टीप्लाई में है तो पावर ऐड हो जाएंगी, तो नौ की पावर तीन बटा दो माइनस एक बटा दो, तीन में से एक माइनस करेंगे दो, दो बटा दो एक, तो नौ दूनी कितना हो जाएगा अट्ठारह, तो अट्ठारह इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। अब चलते हैं सेवेंटी एट पर। यहाँ पर मल्टीप्लाई में है, बेस बराबर है तो पावर ऐड हो जाएगी, तो सत्ताईस की पावर दो बटा तीन प्लस में एक बटा तीन माइनस में चार बटा तीन, दो और एक तीन, तीन बटा तीन कितना हो जाएगा, वैसे डायरेक्ट ही कर लेते हैं, डिनोमीटर तो सेम ही है, तो दो और एक तीन, तीन माइनस चार कितना होगा माइनस एक बटा तीन, सत्ताईस की पावर माइनस एक बटा तीन इतना होगा। सत्ताईस क्या होता है तीन की पावर तीन और पूरे की पावर माइनस एक बटा तीन, दोनों मल्टीप्लाई में है पावर तो तीन से तीन कैंसिल, तो ये हो जाएगा तीन की पावर माइनस एक, पावर को प्लस में लिखना है तो इसका रेसिप्रोकल करना पड़ेगा, तो एक बटा तीन इसका आंसर हो जाएगा। यह है ऑप्शन ए में। अब चलते हैं सेवेंटी नाइन पर। बेस बराबर है, डिवाइड में है तो पावर माइनस हो जाएंगी, तेरह की पावर चार बटा तीन डिवाइड में तेरह की पावर एक बटा तीन, तो डिवाइड में हो तो पावर माइनस हो जाती है, तो तेरह की पावर चार बटा तीन माइनस में एक बटा तीन, तो ये कितना हो जाएगा तेरह की पावर चार में से एक माइनस करेंगे तीन, तीन बटा तीन एक, तो थर्टीन इसका आंसर होगा option B. Question number eighty. अब इसको हम सोल्व कर सकते हैं, या तो हम इसको करनी बराबर कर लें या फिर हम घातांक से भी कर सकते हैं, तो करनी को बराबर कर लेंगे, वो तरीका आसान रहेगा। छः, यह है दो बटा तीन, नीचे कितना है तीन, इसका मतलब करनी तीन है, पावर दो है, मल्टीप्लाई में छः की पावर सात, करनी कितनी है छः, डिवाइड में छः की पावर छः, करनी कितनी है तीन, तो मल्टीप्लाई में हम क्या करते हैं करनी बराबर रखते हैं, वैल्यू बराबर हो या ना हो लेकिन करनी बराबर होनी चाहिए। तो तीन छः और तीन, एलसीएम कितना होगा छः, तो करनी को छः बनाना पड़ेगा। यहाँ पर है छः का स्क्वायर, करनी थी तीन, छः बनाने के लिए दो से मल्टीप्लाई तो पावर भी दो करनी पड़ेगी, तो दो से मल्टीप्लाई कर देंगे पावर में भी, मल्टीप्लाई में छः की पावर सात, करनी है यहाँ पर छः, तो यहाँ पर तो ऑलरेडी छः है, छः की पावर छः करनी है तीन, इसको हमें छः बनाना है तो दो से मल्टीप्लाई, तो करनी में भी दो से मल्टीप्लाई की तो पावर में भी दो से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। अब करनी सभी की छः है तो करनी को तो कॉमन कर देते हैं। अब ऊपर कितना है, छः की पावर चार, दो गुणा दो चार, यानी कि छः की मल्टीप्लाई चार बार हो रखी है, छः की पावर चार ही लिख देते हैं। और ये है छः की पावर सात और डिवाइड में छः की पावर छः गुणा में दो बारह, ऊपर कितना हो जाएगा, बेस बराबर है तो पावर ऐड हो जाएंगे, यानी कि छः की पावर ग्यारह हो जाएगा ऊपर, और नीचे छः की पावर बारह है तो ऊपर लेके जाएंगे तो माइनस में, डिवाइड में क्या होता है, पावर माइनस हो जाती है। तो ये कितना हो जाएगा, छः की पावर ग्यारह माइनस बारह, यानी कि छः की पावर माइनस एक बचेगी। अब ये माइनस की एक है पावर, तो इसको हमें प्लस में लिखना है तो क्या करेंगे, नीचे लेके जाएंगे तो ये हो जाएगा एक बटा छः, और करनी कितनी थी इसकी, छः। तो ये इसका आंसर होगा। किस ऑप्शन में दे रखा है, ये ऑप्शन में किसी में है ही नहीं, तो यहाँ पर ये ऑप्शन सभी गलत है, इसको ठीक कर लेना। इसका आंसर कितना होगा, एक बटा छः की करनी छः, इसमें ऑप्शन गलत है। अब चलते हैं एट्टी वन पर, हज़ार की पावर सात डिवाइड में दस की पावर अठारह, तो इसको भी हम क्या लिखेंगे, दस की पावर के फॉर्म में ही लिखेंगे। तो हज़ार क्या होता है, दस की पावर तीन और पूरे की पावर है सात, डिवाइड में दस की पावर अठारह, तो ऊपर कितना हो जाएगा, तीन सात इक्कीस, तो दस की पावर इक्कीस, नीचे दस की पावर अठारह, तो डिवाइड में पावर माइनस हो जाती है, तो ये हो जाएगा दस की पावर तीन, दस की पावर तीन मतलब एक हज़ार, ऑप्शन डी। एट्टी टू पर चलते हैं, तीन की पावर सात मल्टीप्लाई में पाँच की पावर सात, बेस क्या है, अलग है लेकिन पावर सेम है, तो क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई करके पावर कॉमन कर देंगे, तो तीन गुणा पाँच कितना हो जाएगा, पंद्रह, और पूरे की पावर सात, ऑप्शन बी। पिछली वीडियो में सिखाई थी ये आइडेंटिटी, जैसे ए की पावर एम है मल्टीप्लाई में बी की पावर एम है, तो बेस तो अलग है, क्या करेंगे फिर ए बी और पूरे की पावर एम कर देते हैं। अब चलते हैं एट्टी थ्री पर, आठ की पावर ग्यारह मल्टीप्लाई में पाँच की पावर ग्यारह, तो क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे आठ पाँच चालीस और पूरे की पावर ग्यारह लिख देंगे, ऑप्शन ए। एट्टी फोर, सात की पावर ग्यारह मल्टीप्लाई में सात की पावर दो, बेस बराबर है मल्टीप्लाई में तो पावर ऐड हो जाएंगे, ग्यारह और दो तेरह, तो ऑप्शन सी। एट्टी फाइव, नौ की पावर तेरह डिवाइड में नौ की पावर तीन, डिवाइड में क्या होता है, पावर माइनस हो जाती है, तो तेरह माइनस तीन यानी कि नौ की पावर दस, ऑप्शन बी। अब चलते हैं एट्टी सिक्स पर, सात की पावर ग्यारह डिवाइड में पाँच की पावर ग्यारह, सात की पावर ग्यारह डिवाइड में पाँच की पावर ग्यारह। तो पावर क्या करेंगे, कॉमन कर देंगे, सात की पावर पाँच पूरे की पावर ग्यारह हो जाएगी। पिछली वीडियो में आइडेंटिटी बताई थी ये, जैसे कि ए की पावर m है डिवाइड में बी की पावर m है, तो ए बटा बी करके पूरे की पावर m लिख सकते हैं। अब चलते हैं 87 पर। अब यहाँ से एक Concept समझिए, जैसे आपको दे रखा हो दो की पावर तीन और इसकी पावर दो, और एक होता है दो की पावर तीन और इस पूरे की पावर दो। अब इस ब्रैकेट से मतलब क्या है कि दो की पावर तीन फिर ब्रैकेट है और ये दो है तो ये पूरे की पावर दो है, लेकिन यहाँ पर क्या है कि दो की पावर तीन और ये दो है ये सिर्फ तीन की पावर है, पूरे की पावर नहीं है ये दो, ये सिर्फ तीन की पावर दो है। तो इसको तो हम सोल्व करते हैं नीचे से ऊपर और इस टर्म को हम सोल्व करते हैं ऊपर से नीचे, यानी कि सबसे पहले ऊपर वाला सोल्व करना पड़ेगा। तो तीन की पावर दो कितना होता है नौ, तो दो की पावर नौ होगा यहाँ पर, और ये हो जाएगा दो की पावर तीन, नीचे से सोल्व करते हैं इसको, दो की पावर तीन कितना होता है आठ, तो आठ की पावर दो। तो ये इन दोनों में डिफरेंस है, इसको याद रखना। अब क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन क्या दे रखा है कि दो की पावर दो और इसकी पावर तीन, तो इसको हम ऊपर से नीचे सोल्व करते हैं, इसको भी ऊपर से नीचे सोल्व करेंगे। तो दो की पावर दो, इस पूरे की पावर, सॉरी दो की पावर तीन है, दो की पावर तीन और तीन की पावर दो है, तो दो की पावर तीन कितना होता है आठ, तो दो की पावर आठ और ये प्लस में है, प्लस में तीन की पावर दो कितना होता है नौ, तो प्लस में दो की पावर नौ। चाहो तो यहाँ से दो की पावर आठ कॉमन ले सकते हो, यहाँ पर बचेगा वन, प्लस में यहाँ पर बचेगा टू। अब दो की पावर आठ कितना होता है ये, दो की पावर दस हमें याद है एक हज़ार चौबीस होता है, तो इसको चार से ही डिवाइड करना है, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, चार छः चौबीस, दो सौ छप्पन होता है दो की पावर आठ, मल्टीप्लाई में दो और एक तीन, तो ये हो जाएगा तीन छः के अठारह, इकाई का अंक आठ, सात सौ अड़सठ। या फिर यहाँ से भी अलग अलग सोल्व कर सकते हो, दो की पावर आठ दो सौ छप्पन, दो की पावर नौ पाँच सौ बारह, इनको ऐड करो, ये हो जाएगा सात सौ अड़सठ। अब चलते हैं एट्टी एट पर, तीन की पावर अठानवे और ये डॉट मतलब ये मल्टीप्लाई में है, तो मल्टीप्लाई में है और बेस बराबर है तो पावर ऐड हो जाएंगी, यानी कि तीन की पावर एक सौ तीन माइनस तीन की पावर, ये भी मल्टीप्लाई में है, बेस सेम है तो पावर ऐड हो जाएंगी सत्तर और तैंतीस एक सौ तीन। अब ये माइनस का ये प्लस का दोनों कैंसिल हो जाएंगे, आंसर होगा जीरो। अब चलते हैं एट्टी नाइन पर, x की पावर माइनस चार और y की पावर माइनस दस, पूरे की पावर पाँच बटा चार है। तो पहले हम क्या करते हैं, अंदर वालों को सोल्व कर लेते हैं, पावर को प्लस में कर लेते हैं।
तो ऊपर x की पावर माइनस चार है, पावर को प्लस में करना तो इसका रेसिप्रोकल करना पड़ेगा, यानी कि एक के नीचे लिखना पड़ेगा, तो x की पावर नीचे चला जाएगा, x की पावर चार, अब ये प्लस में हो गई। ऐसे नीचे था y की पावर माइनस दस, तो इसको ऊपर लेके जाएंगे तो पावर प्लस में हो जाएगी, यानी कि y की पावर दस हो जाएगी, और पूरे की पावर है पाँच बटा चार। अब पूरे की पावर पाँच बटा चार है तो इसको हम अलग अलग भी लिख सकते हैं। एक आइडेंटिटी पड़ी थी जैसे a बटा b है और पूरे की पावर m है, तो इसको हम लिख सकते हैं a की पावर m डिवाइड में b की पावर m। ये पिछली वीडियो में सिखाया था। तो ये हो जाएगा y की पावर दस और इसकी पावर कितनी हो जाएगी पाँच बटा चार, और नीचे था x की पावर चार, तो इसकी पावर भी कितनी हो जाएगी पाँच बटा चार। अब ये दोनों पावर मल्टीप्लाई में है तो कैंसिल करो इनको, दो से कैंसिल करेंगे दो, ये हो जाएगा पाँच, तो ये हो जाएगा y की पावर पच्चीस बटा दो, नीचे चार से चार कैंसिल, तो x की पावर पाँच। चेक करो किस ऑप्शन में है, पच्चीस बटा दो और नीचे पाँच, पच्चीस बटा दो नीचे पाँच, ऑप्शन सी। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्टी पर। पच्चीस की पावर तीन बटा दो, पच्चीस क्या होता है पाँच का स्क्वायर, तो पाँच की पावर दो पूरे की पावर तीन बटा दो हो जाएगा। मल्टीप्लाई में दो सौ तैंतालीस क्या होता है तीन की पावर पाँच, पूरे की पावर है तीन बटा पाँच। डिवाइड में सोलह क्या होता है दो की पावर चार और पूरे की पावर है पाँच बटा चार। मल्टीप्लाई में आठ होता है दो की पावर तीन पूरे की पावर चार बटा तीन। तो ये दोनों पावर क्या है मल्टीप्लाई में, दो से दो कैंसिल, कितना बचेगा पाँच की पावर तीन। मल्टीप्लाई में पाँच से पाँच कैंसिल, कितना बचेगा तीन की पावर तीन। डिवाइड में चार से चार कैंसिल, कितना बचेगा दो की पावर पाँच। मल्टीप्लाई में तीन से तीन कैंसिल, कितना बचेगा दो की पावर चार। तो ये हो जाएगा, देखो बेस जो है वो अलग है लेकिन पावर सेम है, तो मल्टीप्लाई करके पावर कॉमन कर देंगे, पाँच गुणा तीन पंद्रह की पावर तीन, और नीचे मल्टीप्लाई में है बेस बराबर है तो पावर ऐड हो जाएंगी, पाँच और चार नौ, और दो की पावर नौ, ये हमें याद है ये होता है पाँच सौ बारह। तो नीचे पाँच सौ बारह देखो किसमें, ऑप्शन बी में, ऊपर वाले को सोल्व करना ही नहीं था, इसमें क्यों टाइम वेस्ट करना। अब चलते हैं नाइन्टी वन पर। ऐसे क्वेश्चंस की आपको शानदार ट्रिक बताता हूँ एक। इन क्वेश्चंस को हम करेंगे वैल्यू पुट मेथड से। ये क्वेश्चन होते हैं अलजेब्रा बेस। अगर बेसिक से करेंगे तो टाइम ज़्यादा लगेगा। वैल्यू पुट मेथड में क्या होता है कि हम अपनी मर्जी से जो वेरिएबल होते हैं उनकी पावर कुछ भी मान सकते हैं, लेकिन एक ही कंडीशन इसमें होती है कि डिनोमीटर में जीरो नहीं बनना चाहिए, क्योंकि समथिंग अपॉन जीरो ये क्या होता है नोट डिफाइन। तो सिर्फ ये कंडीशन नहीं बननी चाहिए, उसके अलावा आप कुछ भी वैल्यू रख सकते हो।
तो अगर हम यहाँ पर ए बी और सी इन तीनों की वैल्यू जीरो रखें तो डिनोमीटर में जीरो बनेगा ही नहीं, यहाँ पर डिनोमीटर है भी नहीं, तो यहाँ पर हम जीरो रख सकते हैं। तो जीरो रख के देखते हैं, एक्स यहाँ पर ए रखेंगे जीरो, बी रखेंगे जीरो, तो ए माइनस बी कितना होगा जीरो, जीरो मल्टीप्लाई जीरो रहेगा, तो एक्स की पावर जीरो रहेगी यहाँ से, मल्टीप्लाई में एक्स यहाँ पर B zero C zero, zero minus zero और मल्टीप्लाई में जीरो, तो एक्स की पावर भी जीरो रहेगी। मल्टीप्लाई में एक्स, सी जीरो ए कितना है zero, zero minus zero multiply में जीरो रहेगा। अब किसी की पावर जीरो क्या होता है वन, तो एक गुणा एक गुणा एक कितना हो जाएगा एक, तो एक इसका आंसर होगा option D. Value put method बहुत इजी रहता है, तो इसको अच्छे से सीख लेना। अब चलते हैं बेसिक पर, बेसिक भी पता होना चाहिए, लेकिन एग्जाम में करना वैल्यू पुट मेथड से। अब देखो ए माइनस बी और ए प्लस बी, ब्रैकेट के बाहर हैं दोनों पावर, एक अंदर है एक बाहर है, इसका मतलब दोनों ये मल्टीप्लाई में है, तो ए माइनस बी मल्टीप्लाई में ए प्लस बी, ये ऐसे हैं, तो ये आइडेंटिटी हो जाएगी A square minus B square, तो एक्स की पावर कितनी हो जाएगी A square minus B square, multiply में यहाँ पर देखो बी माइनस सी और बी प्लस सी, आइडेंटिटी क्या हो जाएगी B square minus C square, तो एक्स की power B square minus C square multiply में C minus A C plus A क्या हो जाएगी identity C square minus A square, तो एक्स की power C square minus A square. Base same है, मल्टीप्लाई में है तो पावर ऐड हो जाएंगी, तो एक्स की power A square minus B square plus B square minus C square plus C square minus A square, तीनों पावर को ऐड कर दिया। माइनस बी स्क्वायर है, ये प्लस में है, ये माइनस में है, ये प्लस में है, ये माइनस में है, ये प्लस में, तो सभी कैंसिल, तो कितना होगा ये एक्स की पावर जीरो बची और एक्स की पावर जीरो मतलब वन, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। किस में कम टाइम लगा, वैल्यू पुट मेथड में। अब चलते हैं 92 पर, इसको भी वैल्यू पुट मेथड से करेंगे। अब यहाँ पर हम एम एन एल की वैल्यू कुछ भी पुट कर सकते हैं, तीनों की सेम भी पुट कर सकते हैं, अलग अलग भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ध्यान रखना पड़ेगा नीचे जीरो नहीं बननी चाहिए। तो अगर मैं एम एन और एल तीनों की वैल्यू जीरो रख दूँ तो नीचे क्या पूरी टर्म जीरो बन जाएगी, एक्स की पावर जीरो रखूँ तो पूरी टर्म जीरो नहीं बनेगी, पूरी टर्म जीरो नहीं बननी चाहिए, तो यहाँ पर हम जीरो रख सकते हैं। तो ये हो जाएगा एक्स की पावर एल कितना है जीरो, जीरो मल्टीप्लाई में जीरो, एक्स की पावर एम कितना है जीरो, तो ये कितना हो जाएगा वन डिवाइड में वन, देखो एक्स की पावर जीरो बनेगी, डिवाइड में एक्स की पावर जीरो बनेगी, मल्टीप्लाई में यहाँ से एम कितना है जीरो, तो ये भी जीरो हो जाएगा, एन कितना है जीरो, मल्टीप्लाई में एन कितना है जीरो, नीचे ये भी जीरो, और किसी की पावर जीरो वन होता है तो वन डिवाइड में वन और सभी मल्टीप्लाई में तो वन इसका आंसर होगा ऑप्शन ए। दो तीन सेकंड लगते हैं। बेसिक से करना चाहो तो बेसिक से कर सकते हो, वही आइडेंटिटी इसमें लग जाएगी। जैसे x की पावर l है, नीचे पावर है x की पावर m, तो ऊपर जाएगी तो पावर माइनस में, यानी कि मल्टीप्लाई में x की पावर हो जाएगी, <clears throat> पूरे की पावर l प्लस में m है, तो बेस सेम है, पावर ऐड हो जाएंगी l माइनस एम और ये l प्लस में m, तो l माइनस एम, l प्लस में m, वही आइडेंटिटी हो जाएगी a माइनस बी, a प्लस में b, यानी कि x की पावर l स्क्वायर माइनस में m स्क्वायर। तो पीछे वाला क्वेश्चन किया था वैसा ही सेम हो जाएगा, सभी पावर ऐड होके x की पावर जीरो बचेगी, ऑप्शन ए आ जाएगा। अब चलते हैं 93 पर, x की पावर a डिवाइड में x की पावर b, तो इसको भी हम ऐसे सोल्व कर सकते हैं, a बराबर b बराबर c, इनको सभी को जीरो मान सकते हैं, अलग अलग मानो तो वो आपकी मर्जी है, कुछ भी वैल्यू मान सकते हो, सिर्फ एक ही कंडीशन होती है कि डिनोमीटर में यानी कि हर में पूरी टर्म जीरो नहीं बननी चाहिए, उसके अलावा कुछ भी रख सकते हो। अब यहाँ पर हम इनकी वैल्यू जीरो रखेंगे, ए बी सी की वैल्यू, तो ये कितना हो जाएगा, x की पावर जीरो डिवाइड में x की पावर जीरो यानी कि वन होगा, वन मल्टीप्लाई में वन मल्टीप्लाई में वन ये बचेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। बेसिक से करना चाहो तो बेसिक से कर सकते हो, आइडेंटिटी बता देता हूँ कौन सी बनेगी। x की पावर ए, बी को ऊपर लेके जाएंगे तो मल्टीप्लाई x की पावर माइनस बी बचेगी, पूरे की पावर ए स्क्वायर प्लस में ए बी प्लस में बी स्क्वायर, तो पावर ऐड हो जाएंगी, x की पावर ए माइनस बी पूरे की power a square plus b a b plus में बी स्क्वायर, तो दोनों मल्टीप्लाई में हो जाएंगे, यानी कि x की पावर क्या हो जाएगी, ए माइनस बी मल्टीप्लाई में ए स्क्वायर प्लस में ए बी प्लस में बी स्क्वायर। तो ये आइडेंटिटी कौन सी होती है, ए माइनस बी का, sorry a cube minus b cube, ये आइडेंटिटी होती है। इसको ओपन करोगे तो ऐसी बनेगी ये, इसमें भी और सेम बी वाले में बनेगी, उसमें क्या बनेगी, बी क्यूब और माइनस सी क्यूब, इसमें क्या बनेगी, सी क्यूब माइनस में ए क्यूब। फिर तीनों को ऐड करोगे तो देखो ये कैंसिल हो जाएंगे, सी से सी, बी से बी, तो लास्ट में एक्स की पावर जीरो बचेगी जो कि होता है वन। तो बिल्कुल बेसिक से जाओगे, कम से कम एक मिनट तो इसमें लगेगी। अब चलते हैं 94 पर, चार की पावर दो पूरे की पावर दो, तो ये मल्टीप्लाई में हो जाएंगी पावर, यानी कि दो गुणा दो चार, माइनस में चार की पावर चार, ये माइनस में है ये प्लस में है, दोनों कैंसिल होके जीरो, ऑप्शन बी। अब चलते हैं 95 पर, दो मल्टीप्लाई में तीन की पावर दो, तो ये कितना हो जाएगा, दो गुणा तीन छः, छः की पावर दो पूरे की पावर तीन, छः की पावर दो मतलब क्या होता है छत्तीस, तो छत्तीस की पावर तीन, इसका मतलब छत्तीस को तीन बार मल्टीप्लाई करना है।
जो कि है ऑप्शन ए 96। इसको सोल्व करना चाहो तो वैल्यू पुट मेथड से इसको सोल्व कर सकते हो। एम की वैल्यू मान लो जीरो, चेक कर लेना एक बार कि एम की वैल्यू जीरो मानने से डिनोमीटर जीरो हो गया है, तो डिनोमीटर जीरो नहीं बनेगा, तो एम जीरो हम रख सकते हैं। तो ये हो जाएगा सोलह मल्टीप्लाई में दो की पावर एम कितना है जीरो, जीरो प्लस में वन यानी कि वन, तो ये रहेगा दो, माइनस में चार मल्टीप्लाई में दो की पावर जीरो कितना होगा वन, डिवाइड में सोलह मल्टीप्लाई में दो की पावर एम कितना है जीरो, जीरो प्लस में टू तो टू, माइनस में दो मल्टीप्लाई में दो की पावर एम है जीरो, जीरो प्लस में टू तो टू, तो ये हो जाएगा सोलह गुना दो बत्तीस माइनस चार, ये हो जाएगा चार सोलह चौके चौंसठ, चौंसठ माइनस में चार दूनी आठ, तो अट्ठाईस, ये बचेगा छप्पन, अट्ठाईस दूनी छप्पन यानी कि एक बटा दो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। चाहो तो बेसिक से सोल्व करके देख सकते हो, समझ नहीं आया तो टेलीग्राम पे पूछ लेना। अब चलते हैं नाइन्टी सेवन पर, ये हो जाएगा, इसको वैल्यू पुट मेथड से कर सकते हैं लेकिन उससे आसान रहेगा ये। रूट एक्स की पावर माइनस वन है तो पावर को प्लस में करना तो इसको रेसिप्रोकल करेंगे, यानी कि ये हो जाएगा फिर y बटा में x मल्टीप्लाई में z बटा में y मल्टीप्लाई में x डिवाइड में z। करनी दो है तो करनी को हम कॉमन लिख सकते हैं फिर, तो y डिवाइड में x, z डिवाइड में y मल्टीप्लाई में x डिवाइड में z, z से z कैंसिल, x से x, y से y, तो वन का रूट कितना हो जाएगा one, option B. Value put method से भी कर सकते हो। वैल्यू पुट मेथड से करोगे तो इसमें हम x या फिर y या फिर z इनको किसी को भी जीरो नहीं मान सकते, क्योंकि अगर हम यहाँ पर जीरो रखेंगे तो फिर क्या हो जाएगा समथिंग अपॉन जीरो, यानी कि नोट डिफाइन, तो जीरो नहीं रख सकते, वन रख लेना। अब वन रखोगे तो ये होगा वन, वन मल्टीप्लाई में वन कितना हो जाएगा वन। अब चलते हैं नाइन्टी एट पर। अब इसको भी वैल्यू पुट मेथड से कर सकते हो। अगर हम n और m दोनों की वैल्यू अगर जीरो रखें तो चेक करो एक बार, क्या डिनोमीटर में पूरी टर्म जीरो हो जाती है, तो यहाँ पर जीरो रखूँ, यहाँ पर भी zero, zero minus zero zero, a की पावर जीरो वन, और वन प्लस में वन है तो नहीं बनेगी जीरो नीचे, तो हम जीरो रख सकते हैं। तो वन डिवाइड में वन प्लस में ए, एन कितना है जीरो, एम कितना है जीरो, तो कितना हो जाएगा ये ए की पावर जीरो प्लस में वन डिवाइड में वन प्लस में ए की पावर एम, एम कितना है जीरो, जीरो माइनस जीरो रहेगा, तो ये हो जाएगा फिर वन डिवाइड में ए की पावर जीरो कितना हो जाएगा वन, किसी की पावर जीरो हो तो वन होता है, तो वन प्लस में वन टू, प्लस में यहाँ से भी वन बाई टू, हाफ और हाफ वन हो जाएगा, ऑप्शन सी। अब चलते हैं नाइन्टी नाइन पर।
यहाँ पर भी आप रख सकते हो एन को जीरो, चेक कर लो एक बार, डिनोमीटर में पूरी टर्म जीरो नहीं होनी चाहिए, तो पाँच गुणा में जीरो, तीन की पावर जीरो वन रहेगा, तो रख सकते हैं। तो ये हो जाएगा तीन की पावर बारह प्लस में जीरो, तो बारह मल्टीप्लाई में नौ की पावर <coughs> दो गुणा जीरो जीरो, जीरो में से सात माइनस करेंगे तो माइनस का सात, डिवाइड में तीन की पावर जीरो हो जाएगी, तो ये हो जाएगा तीन की पावर बारह मल्टीप्लाई में नौ को लिख सकते हैं तीन की पावर दो पूरे की पावर माइनस सात, नीचे वन रहेगा, तो तीन की पावर बारह मल्टीप्लाई में तीन की पावर माइनस का चौदह। अब बेस सेम है, मल्टीप्लाई में तो पावर ऐड हो जाएंगी, तो तीन की पावर बारह माइनस में चौदह यानी कि तीन की पावर माइनस दो। पावर को क्या करना है, प्लस में लिखना है, तो एक बटा तीन की पावर दो हो जाएगा, तीन की पावर दो होता है एक बटा नौ, तो ये इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। अब चलते हैं हंड्रेड पर, यहाँ पर भी आप एन बराबर जीरो पुट कर सकते हो, चेक कर लो एक बार, पूरी टर्म जीरो नहीं होनी चाहिए नीचे, तो जीरो माइनस वन जीरो नहीं होगा, पूरी टर्म जीरो तो रख सकते हैं। तो दो सौ तैंतालीस एन की पा एन कितना है जीरो, जीरो बटा पाँच तो जीरो रहेगा, तो दो सौ तैंतालीस की पावर जीरो मल्टीप्लाई में तीन की पावर कितना हो जाएगा, दो गुणा जीरो जीरो प्लस में वन यानी कि तीन की पावर वन डिवाइड में नौ की पावर जीरो मल्टीप्लाई में तीन की पावर जीरो माइनस वन यानी कि माइनस वन, किसी की पावर जीरो तो वन, वन मल्टीप्लाई में थ्री, नीचे नौ की पावर जीरो यानी कि वन मल्टीप्लाई में तीन की पावर माइनस वन, तो तीन और नीचे क्या है तीन की पावर माइनस वन, पावर को प्लस में करना तो इसको रेसिप्रोकल यानी कि तीन ऊपर चला जाएगा और पावर प्लस में हो जाएगी, तो तीन की पावर एक, यहाँ भी पावर एक है, तो ये कितना हो जाएगा नौ, ऑप्शन सी। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर किसी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।